15 मई और 16 मई का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के कुंभ राशि फल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे और किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में हम बात कर लेते हैं। 15 मई, ये दिन बुधवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि रहेगी। अश्लेषा नक्षत्र है और वृद्धि नाम का योग सुबह साढ़े सात तक, उसके बाद ध्रुव नाम का योग बन जाएगा। चंद्रमा दोपहर तक कर्क राशि में, उसके बाद सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे और सूर्य वृषभ राशि में आ चुके हैं, गुरु के साथ युति कर रहे हैं कृतिका नक्षत्र में। अब इस दिन के राहुकाल का समय नोट करें, जिस अवधि में आपको कोई शुभ कार्य नहीं करना है, कोई मांगलिक कार्य नहीं करना है। ये समय रहेगा दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से दोपहर के एक बजकर उनसठ मिनट यानी दो बजे तक का। अब 16 मई का दिन, ये जो दिन है ये गुरुवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि रहेगी, मघा नक्षत्र है और ध्रुव नाम का योग सुबह साढ़े आठ तक, उसके बाद व्याघात नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सिंह राशि में आ चुके हैं, सूर्य वृषभ राशि कृतिका नक्षत्र में है और साथ में रवि योग बनेगा। अब इस दिन के राहु काल का समय नोट करें, ये समय है दोपहर दो बजे से तीन बजकर बयालीस मिनट तक। अब ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। इसी के आधार पर चलिए जानते हैं कैसे आपको परिणाम, कैसे आपको बदलाव देखने को मिलेंगे। तो पहले बात करते हैं 15 मई के बारे में। 15 मई का दिन आपके लिए कैसा है? तो सबसे पहले तो अगर स्वास्थ्य की ही हम बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगी। आज का दिन आपके लिए आप कुछ ऐसे कार्य को करेंगे जिससे आपको खुशी मिलती है। कुछ लोगों की हेल्प करने का कार्य करेंगे जो आपको मानसिक रूप से सुकून देने वाला होगा, शांति देने वाला होगा। अब चंद्रमा कहाँ है? चंद्रमा वैसे आपके छठे भाव में है दोपहर तक, उसके बाद सप्तम में चले जाएंगे। सिंह राशि में चंद्रमा के रहने से आज आप ये उम्मीद जरूर कर सकते हैं कि आपका जो आज जिंदगी के प्रति रवैया है एक बहुत बड़े बदलाव के दौर से गुजर सकता है। आपका झुकाव ऐसी चीज़ों की तरफ होगा, व्यवहारिक और तर्क संगत चीज़ों की तरफ आपका झुकाव रहेगा। और देखिए, एक परिस्थिति और अनुभव में आपको बदलने की क्षमता है। आप परिस्थिति के अनुसार बदलते हैं, आपके अंदर वो क्षमता है।
और इसका परिणाम स्वरूप इस नज़रिए के हिसाब से देखें तो आज आपको काफ़ी अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। और इस समय अवधि में आप में से कुछ इस राशि के जातक नए अध्याय की शुरुआत कर सकते हैं, अपने जीवन में नया अध्याय की शुरुआत कर सकते हैं, जहां आप अपने सपनों को भी महसूस कर पाएंगे। और अगर आप किसी रोमांचक व्यक्ति से मुलाकात करेंगे तो ऐसा संकेत भी है कि आज का दिन आपके लिए उस व्यक्ति से मिलकर काफ़ी काबिले तारीफ हो जाएगा। आज बैंगनी रंग ज़रूर पहने। बैंगनी रंग का कोई भी वस्त्र धारण करते हैं तो ये शुभ रंग आपके लिए सौभाग्य को बढ़ाने वाला है, आकर्षण को बढ़ाने वाला है। और अगर इस दिन के हम सबसे ज़्यादा शुभ समय की बात करें तो वो सुबह 10 बजे से 11:30 बजे के बीच में है। इस समय अवधि में अपने कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ महत्वपूर्ण कार्य को आप निपटा सकते हैं। आपके लिए इन कार्यों के द्वारा आपको लाभ की प्राप्ति होगी। बाकी इस राशि के जो व्यवसायी जातक हैं, जिनका खुद का अपना काम है, खुद का अपना बिजनेस है, उनके लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। और धन संपत्ति के मामले में भी आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ये दिन ऐसा है जब आप अपनी महत्वाकांक्षाओं को अपने माता-पिता को बतलाएंगे और ये सही समय है, उनसे आप बात करें, वो आपको सहयोग देंगे और आपको भी ध्यान केंद्रित कर कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। अपने रोमांटिक ख्यालों को हर किसी को बताने से बचें। एक होता है ना, व्यक्ति हर किसी को अपनी बातें बताता है, तो इस तरह की बातों को हर किसी से शेयर करने से बचें, अपने तक सीमित रखें। आपके ऑफिस का माहौल तो ठीक है, सहकर्मियों और वरिष्ठों से मिला सहयोग आपके उत्साह में इजाफा करेगा। आपके पास समय तो होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है इसके बावजूद भी आप कुछ ऐसा नहीं कर पाएँ जो आपको संतुष्टि दे। शाम का समय, सुबह के दिन, सुबह के समय समय अच्छा है, लेकिन शाम को ऐसा रह सकता है। आप अपने जीवन साथी के साथ बड़ा अच्छा वक्त बिता सकते हैं, इससे आपका रिश्ता बहुत मजबूत रहेगा। और पारिवारिक स्थितियां आज बेहद शानदार दिखाई दे रही हैं, बहुत ही उत्तम दिख रही हैं। प्रेम जीवन भी अच्छा है, वैवाहिक जीवन भी ठीक ठाक रहने वाला है। आज एक कार्य जरूर करें, जो जमादार होते हैं ना, जो आपके घर के नीचे, घर के पास झाड़ू लगाते हैं, ऐसे लोग होते हैं, उन लोगों को कुछ ना कुछ जरूर दें, चाहे पैसे दें, चाहे कुछ खाने का खिलाएं, प्रेम से, सद्भाव से और सम्मान के साथ। ये कार्य आप ज़रूर करके देखें, इसका बेनिफिट आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। चलिए अब 16 मई की बात कर लेते हैं। देखिए 16 मई की भी बात करें तो अभी सूर्य का राशि परिवर्तन हुआ आपके चौथे घर में, और गुरु और सूर्य दोनों एक साथ विराजमान हैं, उन दोनों का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। अगर आप मेडिकल के फील्ड से हैं, चिकित्सा के क्षेत्र से, उससे संबंध है, तो आज का दिन आपके लिए विशेष रूप से खास है।
या तो कोई अच्छी खबर सुनने को मिलेगी या कोई अच्छा बड़ा मुनाफा देखने को मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर। इसीलिए आज का दिन इन लोगों के लिए बेहद खास है। ये अवसर अचानक से आपको दिखाई देगा, इसीलिए बस अपनी आंखें कान खुला रखें, क्योंकि आप ही की कड़ी मेहनत है और आपकी कड़ी मेहनत का फल जल्दी ही आपको मिलने वाला है। तो बस आपको तैयार रहना है ताकि हर एक चीज़ से आप पीछे ना रह जाएं। आज का दिन आपके लिए आपके हक में है, इसीलिए इसे अपने लिए ही बना रहने दें। अपने साथ समय बिताइए, सृजनात्मक रहिए, कुछ खर्चा कीजिए अपने ऊपर, कुछ खास पसंदीदा चीज़ों के ऊपर खर्चा कीजिए और कुछ अति कर रहे हैं तो उससे बचिए। यानी एक बैलेंस जो बनाकर रखते हैं ना व्यक्ति अपने जीवन में, उस बैलेंस को बनाकर रखना है। किसी भी चीज़ की अति हो वो अच्छी नहीं होती, चाहे वो किसी भी चीज़ की हो। अति यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा किसी चीज़ के पीछे बस पागल हो जाना। तो इन चीज़ों को संतुलन बनाने का कार्य करिए, संतुलित रखेंगे तो अच्छा है। अब इस दिन को अगर हम आपके रिश्तों की बात करें तो अपने साथी के साथ अपने प्रेम जीवन में शब्दों का चुनाव ध्यान दें, शब्दों का चुनाव ध्यानपूर्वक करेंगे तो अच्छा है। बिना दू, एक दूसरे को ठेस पहुंचाए दिन को व्यतीत करें, वरना ऐसा हो सकता है कि दबा हुआ गुस्सा कटाक्ष के रूप में बाहर आ जाए। तो थोड़ा सा धैर्य बनाकर चलें। अपने विचारों और बात बातचीत के ढंग पर पैनी नज़र रखने की आवश्यकता है। ठीक ठाक कह सकते हैं, जब तक आप अपनी वाणी पर कंट्रोल रखेंगे तब तक ठीक ठाक है, और जहां आप फूटे वहीं रिश्ते में तुरंत वाद विवाद की स्थिति हो जाएगी। तो थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता आपको ज़रूर होगी। अब शिक्षा की बात करें तो देखिए, जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके छठे भाव से सप्तम सप्तम में आ चुकी है। जो मैनेजमेंट की पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा समय है। छोटे बच्चे हैं उनके लिए भी अच्छा समय है। माता पिता के काफ़ी करीब होंगे, शिक्षा के क्षेत्र में ठीक है, और आपके माता पिता का सपोर्ट भी मिलेगा। कहीं एडमिशन के लिए तैयारी चल रही है तो वहाँ भी अच्छा सपोर्ट मिलेगा। कुल मिलाकर अच्छा समय रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।